अस्सलाम वालेकुम। इतनी बड़ी खबर है मेरे पास, मैं क्या बताऊं, मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले इस एपिसोड की बात कर लें। ये एपिसोड बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त था और इस एपिसोड की रेटिंग सबसे ज़्यादा ख़राब रेटिंग थी। मेरे हिसाब से अभी तक का ये बेस्ट एपिसोड था, लेकिन रेटिंग्स ख़राब हैं। एंड Pelin Akil यानी Isabel इस सीरीज़ को अलविदा कहने वाली हैं। अब ऐसा क्यों हो रहा है और ये कब तक सीरीज़ को छोड़ देंगी, ये मैं सब कुछ इस वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा, इसलिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अंतवान की। अंतवान मुसलमान हो चुका है, ये बहुत ही अच्छी बात है एंड अच्छा लगा देख के। फिर शाहसनम की जो मैंने गेस किया था वो बिल्कुल सही निकला। मैंने कहा था शाहसनम मारी जाएंगी एंड मरियम बच गई। ये मेरे दो प्रिडिक्शन सही हो गए, लेकिन मेरा तीसरा प्रिडिक्शन था Isabel के बारे में कि वो नहीं मरने वाली। तो अब कहोगे भाई चलो दो तो सही निकले तेरे, लेकिन तीसरा तो गलत हो गया, क्योंकि मैंने कहा था कि वो ज़िंदा रहेंगी, लेकिन अब मैं बता रहा हूँ कि वो इस सीरीज़ को छोड़ने वाली हैं। लेकिन भाई मैं अभी भी सही हूँ, क्योंकि Isabel इस अटैक की वजह से नहीं मारी जाएंगी। Isabel की डेथ दिखाई जाएगी या फिर उनको कहीं और भेज दिया जाएगा एपिसोड थर्टी में। एपिसोड थर्टी मतलब चार एपिसोड बाद Isabel हम लोग को अलविदा कह देंगी। एंड इसका रीज़न क्या है मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले इस एपिसोड की थोड़ी बहुत बात होनी चाहिए, क्योंकि बेस्ट एपिसोड था अब तक का। मेरी फेवरेट सीन थी शाह सनम की डेथ सीन, जो म्यूज़िक पीछे बज रहा था एंड शाहीन ने जो गोली चलाई वो बहुत ही टफ डिसीजन था उसके लिए, लेकिन तब भी उसने वो काम किया मरियम को बचाने के लिए। फिर हिजिर ने मरियम को उसी सीन में बचाया, तो भाई बहुत कुछ इस सीन में दिखाया गया एंड म्यूज़िक भी ज़बरदस्त था, पीछे फाइट हो रही थी, मज़ा आ गया इस सीन को देखने के बाद। रेटिंग्स ख़राब रही इस एपिसोड की, थोड़ा बुरा लगा, लेकिन अगले एपिसोड में रेटिंग्स उठने वाली है क्योंकि दो लोग लटक चुके हैं, Isabel एंड शाहीन। शाहीन का क्या होगा ये अभी मुझे कुछ नहीं पता है एंड अभी कुछ भी कहना बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाएगा क्योंकि अभी ट्रेलर भी नहीं आया है। कम से कम एक ट्रेलर तो देख ही लें हम लोग। वैसे शाहीन को अभी नहीं जाना चाहिए क्योंकि बहुत अच्छा आदमी है एंड कुछ ही दिन हुआ है अच्छा हुए, तो अभी नहीं जाना चाहिए। वैसे एक गोली ही लगी है, अब देखना शाहीन बचता है या नहीं। Isabel ज़रूर बच जाएंगी, यहाँ पे थोड़ी बहुत हालत ख़राब होगी उनकी, लेकिन उसके बाद वो बच जाएंगी। एपिसोड थर्टी में क्या होगा ये बहुत ज़्यादा क्रूशियल है, क्योंकि या तो उनको ज़ैनब की तरह कहीं भेज दिया जाएगा या फिर दस्पीना की तरह मार दिया जाएगा। मारेगा कौन? मेरे हिसाब से मार्को, क्योंकि भाई वही इस टाइम पर मेन विलन है सीरीज़ का एंड एपिसोड थर्टी तक भी वही रहने वाला है, जिसकी वजह से उरूज बहुत ज़्यादा गुस्सा होगा एंड मार्को के सामने वो और ज़्यादा एग्रेसिव हो जाएगा। और ऐसे ही बदला भी ले लेंगे OrucReis Isabel का और एक विलन खेल ख़त्म। फिर मेरे हिसाब से सीज़न को ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी या फिर कुछ नए विलन्स थोड़ी देर के लिए इंक्लूड किए जाएं।
मेरे हिसाब से शाहबाज कुछ दिनों के अंदर मरेगा। यहाँ पर जो फंसे हैं इलियास की वजह से वो काफ़ी खतरनाक फंसे हैं, लेकिन अभी भी काफ़ी सोल्जर्स हैं, तो जो नए आए हैं उन सबको मार देंगे। बात करते हैं यहाँ पे मार्को तो पक्का बच जाएगा, शाहबाज का उतना कुछ पता नहीं है, मेरे हिसाब से शाहबाज भी बच जाएगा, लेकिन मैं बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, अभी मैं कुछ भी नहीं जानता एपिसोड के बारे में। वैसे बात करें Isabel पे फिर से वापस आ जाते हैं, ये इन्फॉर्मेशन हंड्रेड परसेंट रियल है एंड ये ऑफिशियली मिली है मुझे। Pelin Akil इस सीरीज़ को छोड़ देंगी एपिसोड थर्टी में, क्योंकि काफ़ी उनको और प्रोजेक्ट्स पे काम करना है। तो अब देखना है क्या होता है आगे, क्या मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि Isabel की भी डेथ सीन दिखाई जाएगी। शाहीन लटके हुए हैं, इलियास का पता नहीं क्या चल रहा है, वो खुद ही कैप्टन बनना चाहता है <laughs> लेकिन अब वो हमेशा फंसाता जा रहा है। एंड मार्को से तो बदला लेना ही है। मेसी पाशा और प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं। एपिसोड बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त था एंड बहुत ज़्यादा मज़ा आया। मैं चाहता हूँ ऐसे ही बारबरोस अच्छी होती जाए और हमें और अच्छे अच्छे एपिसोड मिलते जाएं। वैसे आपने अगर एपिसोड नहीं देखा तो तुरंत जाके देखो, बहुत मज़ा आने वाला है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.